भाजपा प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा ने भोपाल में आयोजित पत्रकार वार्ता में कहा कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और हम सभी ने माँ पीताम्बरा का आशीर्वाद लेकर इस चुनाव अभियान की शुरुआत की है। नवरात्रि के शुभ अवसर पर कल से प्रदेश में भाजपा तीन दिवसीय शक्ति सम्मेलन का आयोजन करने जा रही है। 2023 का ये चुनाव बूथ पर लड़ा जाएगा।
शक्ति स्वरूपा माँ दुर्गा के आशीर्वाद से मध्य प्रदेश में फिर इस बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार के जयघोष को उद्घोषित करने के लिए नवरात्रि के इस पावन अवसर पर तीन दिवसीय शक्ति सम्मेलन का आयोजन करने जा रही है। और भाजपा का सजग प्रहरी वो कार्यकर्ता गरीब कल्याण और विकास और हमारे नेतृत्व के ऊपर जनता का विश्वास और संगठन की ताकत के बल पर इस चुनाव में हर बूथ पर चुनाव जीतने के संकल्प को लेकर के आगे बढ़ेगा। यही इन शक्ति केंद्रों के बारे में जो शक्ति सम्मेलन भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व हम सब मिलकर के 17, 18, 19 जमीन पर, बूथों पर, गांव-गांव के अंदर होंगे। भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व इन तीन दिनों में मां की आराधना करते हुए मां से आशीर्वाद लेकर के अपने इस मध्य प्रदेश को, जो बीमारू राज्य 2003 का कांग्रेस के नेतृत्व का बीमारू राज्य था, जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने विकसित राज्य की श्रेणी में ला करके खड़ा किया, तो अब हमारा संकल्प है ये मध्य प्रदेश देश के अंदर एक नंबर प्रदेश बनेगा और स्वर्णिम मध्य प्रदेश बनेगा। इस संकल्पना को लेकर के हम इस चुनाव में ये बूथ पर लड़ने वाला चुनाव, हर बूथ पर चुनाव लड़ा जाएगा। इस आधार पर भारतीय जनता पार्टी के संगठन का कार्यकर्ता मैदान में उतर करके तैयार है और गरीब कल्याण और विकास ये उसकी ताकत है। माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का नेतृत्व और भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया हुआ काम, इन सारे मुद्दों पर आज भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता उस झंडे को लेकर और झूठ छल कपट की राजनीति करने वाले इन कांग्रेसी तत्वों को इनके ताकत के साथ मैदान में बूथ पर खड़ा है। सजग प्रहरी के नाते से इस भूमिका में भाजपा के कार्यकर्ता मैदान में उतरे हैं। यही जानकारी मुझे आज मीडिया के मित्रों को देनी थी। बहुत बहुत धन्यवाद।
खबरों में बने रहने के लिए ग्रामीण भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।